नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। महाराष्ट्र की सियासत को लेकर के हम लगातार आपके लिए खास प्रोग्राम लेकर के आते रहे हैं और आज के इस खास प्रोग्राम में एक बार फिर महाराष्ट्र की सियासत को ही लेकर बात करेंगे, लेकिन इस बार मुद्दा जुड़ा हुआ है uddhav thackeray के साथ में। आपको बता दें कि uddhav thackeray जब से सत्ता से बाहर हुए हैं, कहीं ना कहीं उनकी बौखलाहट जो है अब जाकर के सामने आने लग गई है। जब सत्ता से बाहर हुए थे तो शायद वो इतने हुंकार के साथ में बोलते हुए नजर नहीं आ रहे थे जितना कि अब वो खुले आवाज के साथ में eknath shinde और bjp के ऊपर हावी होते हुए नजर आ रहे हैं। इसी खास मुद्दे को लेकर के आज के इस खास प्रोग्राम में हम आपके साथ चर्चा करेंगे और चर्चा में इस वक्त हमारे साथ मौजूद है नेहा। नेहा, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में। चारों तरफ सियासी माहौल है और इस सियासी माहौल के बीच में जो महाराष्ट्र की कहानी है वो सभी राज्यों से अलग दिखाई दे रही है। महाराष्ट्र में पता भी नहीं चला और रातों रात जो है वो सत्ता बदल जाती है। सत्ता बदलने के बाद देखा ये गया कि uddhav thackeray कहीं ना कहीं अपने मातोश्री के अंदर आराम से जो है वो सोए हुए थे, लेकिन अब एकदम से उनकी नींद जग गई है। अब जैसे ही वो जगे हैं तो जो बयानबाजी से वो बच रहे थे वो बयानबाजी अब वो खुल करके करते हुए नजर आ रहे हैं। सबसे पहला सवाल तो यही है कि जो इन दिनों uddhav thackeray की बयानबाजी देखे जा रही हैं, आखिरकार ये क्या एकदम से नींद टूटी है या फिर ये पता चल चुका है कि सत्ता हाथ से चली गई और ढाई साल तक शिंदे और bjp ने जो है राज कर लिया तो कहीं ना कहीं शिवसेना जो है पूर्ण रूप से खत्म हो जाएगी?
आ, देखिए क्रांति, यहाँ पर महाराष्ट्र का जिक्र जब आप कर ही रही हैं, महाराष्ट्र में अभी तक ये माना जा रहा था कि जब जिस दिन यहाँ मंत्रिमंडल का विस्तार हो जाएगा शिंदे गुट की तरफ से, उस दिन ये जो सारी कला है ये खत्म हो जाएगी। लेकिन मुझे तो लगता है कि मंत्रिमंडल विस्तार होने के बाद ये कला और ज्यादा भयंकर रूप लेकर सामने आ रही है।
बिल्कुल।
देखिए यहाँ uddhav thackeray को वाकई में अभी तक सब कुछ बहुत आसान नजर आ रहा था, लेकिन अब लड़ाई हो चुकी है चुनाव चिन्ह, पार्टी चिन्ह को लेकर और विधायकों की अयोग्यता को लेकर।
जी।
क्योंकि देखिए यहाँ पर कल सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई होनी थी, आखिरकार वो सुनवाई में क्या निष्कर्ष निकल कर आया अभी तक इस बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है। लेकिन अंदरूनी सूत्रों से जो खबर आई है उसको देखकर ये कहा जा रहा है कि शिवसेना का जो मामला है, किसके हक में शिवसेना होगी, उसको लेकर यहाँ ये कहा जा रहा है कि eknath shinde को शायद शिवसेना मिल सकती है। तभी से यहाँ uddhav thackeray को चिंता सता रही है कि अगर शिवसेना यहाँ eknath shinde को मिल जाती है तो आखिरकार uddhav thackeray क्या करेंगे महाराष्ट्र के अंदर।
जी।
क्योंकि जहां तक उम्मीद है शिवसेना को चलाने वाली या यूं कह लीजिए कि शिवसेना का जन्म करने वाले सिर्फ और सिर्फ ठाकरे परिवार है। बाला साहेब ठाकरे ने ही शिवसेना का जन्म किया था, तो कैसे eknath shinde को शिवसेना मिल सकती है, ये यहाँ पर एक बहुत बड़ा सवाल बना।
जी।
और हालांकि अगर मिल जाती है भविष्य में तो ये बड़ी ही सोचने और विचारने वाली बात होगी कि आखिरकार uddhav thackeray के हाथों क्या रहने वाला है, क्योंकि फिर तो uddhav thackeray के पास मुझे लगता है कुछ भी नहीं बचेगा, और क्योंकि धीरे-धीरे कर उनके विधायक भी उनका साथ छोड़ते जा रहे हैं, धीरे-धीरे कर उनके सांसद भी उनका साथ छोड़ते जा रहे हैं, और जब उनके पास पार्टी नहीं रहेगी तो फिर आप ये ज़रूर मान लीजिए कि जितने भी विधायक उनके पास बचे हैं, चाहे वो संजय राउत हो या फिर वो एनसीपी प्रमुख शरद पवार हो, जो गठबंधन की पार्टी है, ये सब धीरे-धीरे उनका साथ छोड़ सकते हैं।
बिल्कुल, मतलब नेहा आपकी बातों से अगर समझा जाए तो जाहिर सी बात है कि uddhav thackeray ने बयानबाजी का सिलसिला जो है वो तब से शुरू कर दिया जब से उनकी पार्टी चिन्ह के ऊपर जो है वो बात आ गई। उससे पहले जब सत्ता गई थी तो कुर्सी कभी भी किसी की भी हो सकती है, उस चीज़ को लेकर के फिर भी उन्होंने चुप्पी साध ली, लेकिन जब बात जो है मान सम्मान और पार्टी चिन्ह पर आई तब uddhav thackeray ने अपना दमखम दिखाना शुरू कर दिया। बहरहाल अगला सवाल नेहा यही है कि जो चुनावी चिन्ह को लेकर के ये लड़ाई चल रही है, तो क्या इसी बौखलाहट में जो है uddhav thackeray तमाम बड़े-बड़े आरोप eknath shinde और bjp पर लगा रहे हैं, चाहे उसका कोई मायने निकले या ना निकले। यहाँ पर eknath shinde को कह देना कि ठेके की सरकार है, मोदी सरकार को जो है वो चोरों की बाजार कहना, तो इस तरीके से बयानबाजी uddhav thackeray कर रहे हैं, शब्दों का जो है वो बिल्कुल भी चयन पे ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो क्या ये बौखलाहट मान सकते हैं कि पार्टी चिन्ह जा रहा है इसलिए बौखला गए हैं और उन्हें पता ही नहीं चल रहा है कि आखिरकार बयानबाजी में वो क्या कुछ कह गए?
देखिए, बिल्कुल कह सकते हैं, इस बात में कोई दो राय नहीं है कि यहाँ पर बिल्कुल uddhav thackeray को ये चिंता सताने लगी है कि अगर उनके हाथ से चुनाव चिन्ह निकल जाता है या फिर यूं मान लीजिए कि पार्टी के साथ-साथ उनके खुद के लोग भी निकल जाते हैं, तो शायद इनके लिए uddhav thackeray के लिए बहुत बड़ी चिंता की बात होगी, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि फिर उनके पास कुछ बचेगा।
जी।
अभी उनको थोड़ी बहुत उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट से कि आखिरकार सुप्रीम कोर्ट जो फैसला सुनाएगी, अंत में जो फैसला सुनाया जाएगा शिवसेना को लेकर, वो uddhav thackeray के हित में सुनाया गया। लेकिन अगर 10% इसको हम ये कह देते हैं कि eknath shinde के हित में फैसला सुनाया गया, क्योंकि जो समर्थन है वो सबसे ज्यादा विधायकों का समर्थन eknath shinde के पास है, तो यहाँ पर अगर समर्थन को देखते हुए फैसला सुनाया जाता है तो शायद eknath shinde के हित में फैसला सुनाया जाएगा।
जी।
तब यहाँ पर uddhav thackeray को एक और बड़ा झटका लग सकता है और शायद ये झटका लगना शुरू भी हो चुका है, जिसकी वजह से अब जो एक्शन है वो देखने को मिल रहा है। क्योंकि यहाँ पर जैसे कि आपने बताया कि वो यहाँ बौखलाहट में bjp को चोरों की पार्टी कह रहे हैं, eknath shinde को मुफ्त की सरकार कह रहे हैं, और यहाँ तक कि उन्हीं के लोग, तमाम लोग भी जो है उन्हीं के परिवार से लोग हैं, वो उनकी अवैध सरकार का नाम दे रहे हैं उनकी सरकार को।
बिल्कुल।
तो इस तरीके के बयानबाजी करना, इस तरीके के कटाक्ष करने से ये साफ ये पता चलता है कि कहीं ना कहीं uddhav thackeray को ये चिंता सताने लगी है कि अगर अगर उनके हाथ से पार्टी चली जाएगी तो शायद उनके हाथ में कुछ नहीं बचने वाला।
जी बिल्कुल। अब पार्टी चिन्ह भी अगर चली जाती है तो uddhav thackeray के हाथ में कुछ भी नहीं बचेगा और यही डर जो है इस वक्त uddhav thackeray को सता रही है। सवाल ये है कि क्या इस डर के बौखलाहट ने uddhav thackeray को जो है वो अब इस मोड़ पर ला करके खड़ा कर दिया है कि वो अब शिंदे और bjp को बदनाम करके ही जीत सकते हैं, अपने बलबूते पर नहीं जीत सकते हैं?
और देखिए, यहाँ पर अगर eknath shinde की बात करते हैं तो eknath shinde ने धोखा तो दिया है, ये बात हम सबको मान लेनी चाहिए, क्योंकि uddhav thackeray के राइट हैंड कहे जाने वाले eknath shinde, उन्हीं के पीठ में छुरा घोंप दिया है।
जी।
या यहाँ पर आप वो बात भी कह सकते हैं कि जिस थाली में खाया उसी थाली में वो छेद करके साइड को निकल गए, सिर्फ और सिर्फ अपने फायदे के लिए।
जी।
देखिए, यहाँ bjp ने eknath shinde को मुख्यमंत्री कुर्सी का लालच दिया, क्योंकि वहां पर देखा जाए uddhav thackeray की पार्टी में वो सिर्फ और सिर्फ एक विधायक बनकर काम कर रहे थे, लेकिन यहाँ मुख्यमंत्री पद मिलना उनको, और वो भी महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री, ये बहुत बड़ी बात थी।
जी।
और जिस पद के लालच में उन्होंने धोखा दे दिया।
जी।
कहीं ना कहीं eknath shinde को ये पता था कि वो बिना किसी भी पार्टी जो उनके साथ मिला इस वक्त bjp का, उसके बिना वो कुछ नहीं कर पा रहे थे, और इसी की वजह से आज उन्होंने इतना बड़ा स्टेप उठाया कि उन्होंने uddhav thackeray को धोखा देकर वो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठ गए।
बिल्कुल। अब यहाँ पर कुर्सी की लड़ाई भी जारी है, लेकिन उसके साथ में पार्टी चिन्ह पर अब बात आ चुकी है और इसको लेकर के गहमा-गहमी तेज है। आप लोगों को क्या लगता है कि uddhav thackeray की तरफ से दी गई ये बयानबाजी किस हद तक सही है, और अगर ये बयानबाजी ठीक है तो क्या यहाँ पर eknath shinde और bjp को लेकर के जो बातें चल रही हैं, जो सरगर्मियां तेज हैं, क्या वो सही है? आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिलहाल ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए SPN9news।